सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं अफगानिस्तान वर्सेस आयरलैंड के बारे में, ओडीआई गेम नंबर वन के बारे में बात करेंगे हम लोग। ये मैच शारजाह में होने वाला है, तो वहाँ की सारी पिच रिपोर्ट भी जानेंगे और लास्ट टेस्ट मैच भी देखेंगे और बात करेंगे ये दोनों टीमों के सारे रिकॉर्ड्स देखेंगे और बताएंगे आपको बेस्ट से बेस्ट टीम क्या रहेगी इस गेम के लिए। तो चलिए चलते हैं प्लेइंग इलेवन की तरफ। अगर हम बात करें शारजाह का ग्राउंड जो है वो थोड़ा सा स्विंग और स्कोर रन बनते हैं। हाँ, हमने टेस्ट मैच में देखा था कि रन्स बने हैं, लेकिन आपको टिकना होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। वो फास्ट रनिंग के लिए नहीं जाना, अटैकिंग क्रिकेट इधर वर्क नहीं करेगी, इधर वर्क करेगी पेशेंस क्रिकेट, जो पॉल स्ट्रिलिंग ने दिखाई थी, हैरी टेक्टर ने दिखाई थी, इब्राहिम ने अच्छा किया था उस तरीके से। लेकिन ओडीआई है, फॉर्मेट चेंज है, तो वहाँ पे भी फ़र्क पड़ेगा। अगर हम बात करें तो पाँच बजे का गेम है। फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन की लिंक से आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं प्लेइंग इलेवन के बारे में। अफगानिस्तान की जो प्लेइंग इलेवन है probable, Rahmanullah Gurbaz wicket keeper के साथ ओपनिंग करने चाहिए, Ibrahim Zadran quality wise, Rahmat Shah number तीन पे, फिर रहमत शाह हो गए, फिर हजमतुल्लाह शहीदी जिन्होंने पेशेंस क्रिकेट अच्छा खेला था टेस्ट मैच में, आ, फिर अजमतुल्लाह ओमरजाई जो ओडीआई में आए के वापस टेस्ट मैच में इधर करीम जन्नत खेल रहे थे, मोहम्मद नाबी आ, ये भी टेस्ट मैच में नहीं थे, आई अखिल, नूर अहमद, फजल फारूकी, फारिद अहमद या नावेद जादरान में से कोई खेलना चाहिए, क्योंकि नावेद जादरान ने टेस्ट मैच में जिस तरह की बॉलिंग की है उन्होंने अपना एक नाम बनाया है कि वो एक अफगानिस्तान का फ्यूचर स्विंग बॉलर बन सकते हैं, ऐसा अपना वो नाम बनाया इन्होंने। फारिद मलिक वैसे अच्छे प्लेयर है, दोनों में से जो भी खेले अच्छे क्वालिटी वाइज है, और खैस अहमद। अगर हम बात करें आगे की तरफ तो Ireland eleven, Paul Stirling patience cricket अच्छा खेल के आ रहे हैं, Andy Balbirnie, Curtis Campher quality wise अच्छे player, Harry Tector, Lorcan Tucker is good player अच्छा खेल के आ रहा है, जॉर्ज डॉकरेल जो टेस्ट में नहीं थे, मैकब्राइड ने बैट से अच्छा किया था, बॉल से वीक नजर आए थे। मार्क अडेर क्या गेंदबाजी की थी इन्होंने, पांच विकेट फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में भी थ्री से फोर विकेट निकाले थे, कमाल की गेंदबाजी की। मैकार्थी अच्छा करके आ रहे हैं, उतना अच्छा नहीं लेकिन ठीक था। क्रैग यंग ने बहुत इंप्रेस किया था। टी वन वॉर्कम उतना कुछ नहीं खास, वेरी वेरी डिसअपॉइंटमेंट, इनसे उम्मीदें थी लेकिन डिसअपॉइंट किया था इन्होंने। C F C V C, Curtis Campher, Mark Adair और फजल फारूकी, हम थोड़ा सा रिस्क लेंगे वो। चलिए बात करेंगे हम टीम के बारे में। पहले हम टेस्ट मैच देख लेते हैं, उसके बाद हम हमारी टीम बताएंगे। चलिए इस मैच का स्कोर कार्ड हम शॉर्ट में देखते हैं। अफगानिस्तान ने पहले बल्लेबाजी की थी, तो इधर से अफगानिस्तान की तरफ से इब्राहिम जादरान और नूर अली ने ओपन किया था, पूरा नाम मेरे को फिलहाल याद नहीं आ रहा है। इब्राहिम ने अच्छी इनिंग खेली थी क्वालिटी वाइज, रहमत शाह जल्दी चले गए थे। फिर हजमतुल्ला भी उतना अच्छा नहीं, गुरबाज उतना अच्छा नहीं, जमाल उतना अच्छा नहीं, करीम जन्नत ने लाज रखी थी और अच्छी इनिंग खेली थी। के अलावा गेंदबाजी में बात करें तो कर्टिस कैम्पर दो गेंद में लगातार दो विकेट निकाले थे। मार्क अडर के पाँच विकेट, दो विकेट कमाल की गेंदबाजी क्रैग यंग की दिखी थी। बॉलिंग तो मैकब्राइन ने अच्छी की थी लेकिन विकेट टेकिंग नहीं। हम बात करें आयरलैंड की तो पीटर मोर जल्दी आउट हो गए थे। एक इंटरेस्टिंग बात बताओ, नावेद जादरान ने पीटर मोर को दो बार और आउट किया, आ, लेकिन एक बार वो बॉल नो बॉल हो जाती है और एक बार वो हल्का सा अंपायर्स कॉल की वजह से बच जाते हैं। और फिर आल Andy Balbirnie out of the form, Curtis Campher वो अनलक्की रहे, फोर्टी नाइन पे आउट। हैरी टेक्टर नाइट वॉचमैन की तरह टीवान को भेजा गया लेकिन कुछ नहीं कर पाए। पॉल स्टिर्लिंग अच्छी इनिंग, टक्कर अच्छी इनिंग, मैकब्राइन गुड बैटिंग। गेंदबाजी में पाँच विकेट जियाहुर, तीन नावेद जादरान, इसीलिए मैं बात कर रहा हूँ क्वालिटी वाइज अच्छे प्लेयर हैं। अफगानिस्तान की फिर से बल्लेबाजी आती है, इब्राहिम कुछ खास नहीं, एन अली ठीक करते हैं इस बार, शहीदी और गुरबाज अपना रोल दिखाते हैं। फिर से नावेद जादरान लोअर ऑर्डर में थोड़े बहुत रन जरूरत के वक्त, तीन विकेट क्रैग यंग, तीन मैकार्थी और तीन ही अडेर, अच्छी गेंदबाजी होती है। मार्क अडेर बॉलिंग ठीक कर रहे हैं लेकिन सॉरी टू से मैकब्राइन बॉलिंग ठीक कर रहे हैं पर विकेट टेकिंग नहीं। मार्क अडेर का याद रखिएगा, सी वी सी के बहुत तगड़े चॉइस। फिर फिर से पीटर मोर को नावेद जादरान ही आउट करते हैं। फिर एंडी मेलब्राइन नॉट आउट जाते हैं और अपनी टीम को जीत दिलाते हैं लॉर्गन टक्कर के साथ। चलिए चलते हैं हम हमारी ड्रीम इलेवन टीम की बात करते हैं और आपको बताते हैं सारे लॉजिक। चलिए हम हमारी ड्रीम इलेवन टीम की बात करते हैं। देखिए सेब रहमतुल्लाह गुरबाज रहेगी, मैं लेकिन थोड़ा सा आयरलैंड के फेवर में जाऊँगा क्योंकि अच्छी लग रही है। आयरलैंड के मैक्सिमम बॉलर कवर करने की कोशिश करूँगा। बैटिंग में ट्रैक्टर ने अच्छा किया था, बेल ब्राइन बैटिंग दोनों टीम की आउट ऑफ द फॉर्म ही लगी है मेरे को। इब्राहिम इकलौता ऐसा बैटर जिन्होंने क्वालिटी वाइज अच्छा किया था। आ, अगर बात करें एक प्लेयर है जियाउर रहमान, उनका ध्यान रखिएगा। हाँ यही जियाउर रहमान अकबर, आ, कमाल की गेंदबाजी करके आ रहे हैं, क्वालिटी वाइज बहुत अच्छे हैं, खेले गए तो हम इनको हमारी टीम में पक्का लेंगे। फिलहाल के लिए मैं फजल फारूकी, फारिद मलिक और खाइस अहमद को रख रहे हैं और विकेट कीपिंग में मैं फ़िलहाल के लिए लॉर्कन टक्कर को। वैसे सेफ टीम में शायद मैं फाइनल में गुरबाज ले सकता हूँ। सी मेरे मार्क अडेर है और वीसी मेरे Azmatullah Omarzai. Thank you for the watching this video. ये है फाइनल टीम, होपफुली हम लोग अच्छा करेंगे।